ये है Fujifilm Instax neo classic camera. इसे आप एक तरह से विंटेज कैमरा कह सकते हैं। ये जो कैमरा है इसे यूज़ करके आप ना सिर्फ इस प्रकार के फ़ोटोज़ शूट कर सकते हैं, बल्कि ये जो फ़ोटोज़ है आप इन्हें इंस्टेंटली प्रिंट भी कर सकते हैं। ये जो Fujifilm Instax mini camera है, इनका जो प्राइसिंग है ये शुरू होता है तकरीबन 4500 रुपीज़ के आसपास से। ये जो वेरिएंट मेरे पास है इसका जो प्राइसिंग है ये थोड़ा सा हाई साइड में है। तो ये है box pack mini 90 neo classic edition और इस बॉक्स के अंदर एक तो आपको ये स्ट्रैप मिलने वाला है, Fujifilm camera strap. इसके अलावा ये है वारंटी कार्ड, ये है कुछ बुकलेट्स और यहाँ पर ये है नियो क्लासिक कैमरा। जो ट्रेडिशनल कैमराज होते हैं उसकी तरह इसका लुक दिया हुआ है। अब ये एक्साइटिंग कलर ऑप्शंस में अवेलेबल है। ये रेड सिल्वर कलर वेरिएंट है, black silver, brown silver options में भी अवेलेबल है। इसका जो साइज़ है ये काफ़ी बड़ा है और ये एक तरह से इंस्टेंट कैमरा है। कुछ ही देर में आपको बताऊंगा। बॉक्स में ये है बैटरी, ये है अडेप्टर पिन, ये एक्सेसरी दिया हुआ है स्ट्रैप को लगाने के लिए और ये है बैटरी चार्जिंग अडेप्टर। तो ये बेसिकली आपको यहाँ पर लगाना है, इसे आप पुल कर सकते हैं और ये लीजिए, ये अब रेडी है चार्जिंग के लिए। वैसे जो कैमरा है इसे यूज़ करने के लिए आपको इस प्रकार के कैसेट्स लगेंगे। ये है 20 शॉट वाला, इसमें दो कैसेट्स हैं और इसमें एक कैसेट है 10 शॉट वाला। तो ये जो पैकिंग है इसे मैं खोल देता हूँ। तो ये है पैकिंग। आप में से काफ़ी लोगों को जो पुराने टाइप के कैमरास है उसकी याद आ गई होगी। अब इसे आपको इस कैमरे में डालना है और इसके अंदर टेन शीट्स है, मतलब कि टेन शॉट्स आप प्रिंट कर पाएंगे इंस्टेंटली। तो ये है कैमरा, इसके यहाँ पर ये लेंस दिया हुआ है, फ्लैश के साथ में आता है और यहाँ से आपको फ्रेमिंग करना है, आपका जो आई है उसे यूज़ करके। ये है आई पीस। ये छोटा सा स्क्रीन दिया हुआ है जहाँ पर सिर्फ जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो आपको मिलने वाला है और यहाँ पर आपको जो बैटरी है उसे डालना है, ये देखिए। और अगर आपको स्ट्रैप कनेक्ट करना है तो आप यहाँ पर कर पाएंगे। यहाँ पर आपको ट्राइपॉड अटैच करना है तो उसके लिए ऑप्शन दिया हुआ है। ये जो कैमरा है बेसिकली आपको इस प्रकार से यूज़ करना है, एक तरह से पोर्ट्रेट मोड में। वैसे आप इस प्रकार से भी यूज़ कर सकते हैं। और ऊपर ये है शटर बटन, ये Fujifilm का ही प्रोडक्ट है, Fujifilm neo classic यहाँ पे लिखा हुआ है। तो काफ़ी बढ़िया बिल्ड और फिनिशिंग है। फिलहाल ये हल्का है लेकिन इसमें कैसेट जाने वाला है, लेकिन फिर भी उसके बावजूद इसका जो वेट है ये काफ़ी हल्का है। तो ये देखिए ऐसा है इसका इंटीरियर्स। यहाँ पर आपको जो कैसेट्स मैंने आपको दिखाया था, ये कैसेट ये आपको यहाँ पे डालना है। और ये जो येलो है मार्किंग यहाँ पर, ये देखिए, ये येलो प्लस ये जो येलो है ये मैच होना है, मतलब कि ये जो कैसेट है आपको इस प्रकार से डालना है। ये देखिए इस प्रकार से। लेकिन कैसेट डालने से पहले मैं जो बैटरी है वो डालता हूँ। अब बैटरी को भी ये देखिए, ये जो डायग्राम दिया हुआ है और यहाँ पर ये जो एरो है ये मैच करना है। और ये लीजिए बैटरी को मैंने डाल दिया है। और यहाँ पर ये जो ऑन ऑफ बटन दिया हुआ है इसे अगर आप प्रेस करेंगे तो ये ऑन भी हो जाता है और इसे आप यहाँ पर ऊपर की तरफ प्रेस करेंगे तो ये ऑफ हो जाता है। ये जो बटन है एक तरह से डायल टाइप का है, ये देखिए ये ऑन हो गया है और ये ऑफ हो गया है। तो फिलहाल मैं इसे ऑन करता हूँ और देख सकते हैं कि जो लेंस है किस प्रकार से बाहर आ गया है। और यहाँ पर आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिलता है। जो बैटरी है ये काफ़ी लो है, इसे मैं चार्ज कर लूँगा। यहाँ पे देखिए मैक्रो का ऑप्शन दिया हुआ है और यहाँ पर मैनुअल ऑप्शन दिया हुआ है, प्लस टाइमर है, ये फ्लैश के लिए दिया हुआ है। अगर आपको फ्लैश को ऑन रखना है, ऑटो रखना है या फिर ऑफ रखना है तो यहाँ से आप उसे सेट कर पाएंगे। और ये मोड का बटन दिया हुआ है। मोड में आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं। ये है कपल मोड, ये है इंडिविजुअल मोड, ये है landscape और ये है डबल exposure. तो बेसिकली ये जो मोड्स है इन्हें यूज़ करके आप अमेजिंग शॉट्स शूट कर पाएंगे। तो बस इतना ही ऑप्शन है, आपको सिर्फ क्लिक करना है फ्रेम करके यहाँ से देखकर, और ऑफकोर्स इसमें आपको कैसेट डालना है। तो मैंने अब इसे चार्ज कर दिया है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आप एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा चार्जिंग रखें जब कभी आप ये जो कैसेट है इसे यूज़ करते हैं। तो कैसेट को मैं अंदर डालता हूँ। इसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि ये देखिए जो येलो येलो है ये मैच होना चाहिए। तो ये लीजिए मैंने इसे बंद कर दिया है। ऑटोमेटिकली ये देखिए यहाँ से ये जो एक कार्ड है ये निकल के आ गया है। अब जो कैसेट है इसके अंदर और इसके अंदर जो फिल्म है वो एक तरह से एक्सपोज्ड है। अगर मैं इसे खोलूँगा तो जो फिल्म है हो सकता है कि वो ख़राब हो जाए, इसलिए मुझे अभी इसे खोलना नहीं है जब तक मैं टेन के टेन शॉट्स जो है उसे यूज़ नहीं करता हूँ तब तक। तो जब मैंने जो कैसेट डाला था तो ये ऑफ था, अब मैं इसे ऑन करता हूँ और यहाँ पे देखिए टेन दिखा रहा है, मतलब ये कि टेन शॉट्स मैं शूट कर पाऊँगा। और ये है इंडिकेटर, बैटरी इंडिकेटर। जो modes है मैं उसे सेलेक्ट कर सकता हूँ एंड मुझे सिर्फ यहाँ से फ्रेमिंग करना है और शटर प्रेस करना है और यहाँ से इस प्रकार का एक कार्ड निकलने वाला है। तो चलिए अब मैं ये जो कैमरा है इससे एक पोर्ट्रेट शॉट शूट करता हूँ। पोर्ट्रेट मोड में मैंने सेट किया है और फ्रेमिंग करके शॉट शूट करते हैं। तो ये पोजीशन ठीक है और मैं ये जो बटन है इसे प्रेस करता हूँ। इसने फ्लैश भी यूज़ किया है, प्लस अब ये प्रोसेसिंग करेगा। यहाँ से ये देखिए ये फिल्म बाहर आ गया है। ये देखिए यहाँ पर ये धीरे-धीरे डेवलप हो रहा है। ये एक्चुअली बैक साइड है और यहाँ पर जो फिल्म है ये अब डेवलप हो रहा है। थोड़ा सा और समय लगेगा और कुछ ही देर के बाद ये एक तरह से तैयार हो जाएगा। ये शॉट मैंने अभी आपके सामने लिया था और ये एक और शॉट है, मैंने अभी कुछ ही देर में लिया है। देख सकते हैं कि किस प्रकार से जो प्रोसेसिंग है ये कर रहा है। ये जो शॉट है ये ऑलमोस्ट कह सकते हैं कि प्रोसेस हो चुका है। काफ़ी बढ़िया शॉट है। जो विंटेज कैमराज शूट करते हैं वैसे टाइप का ही इफेक्ट मिल रहा है। और क्योंकि ये Fujifilm का ब्रांड है तो जो कलर साइंस है वो भी काफ़ी अमेजिंग है। तो यहाँ पर मैंने ये एक और शॉट लिया है मेरा, और ये जो दो शॉट्स है ये अब पूरी तरीके से प्रोसेस हो चुके हैं। तो ये देखिए ऐसा दिखता है शॉट, काफ़ी इंप्रेसिव है। कलर साइंस मुझे काफ़ी बढ़िया लगा, स्किन टोन्स भी काफ़ी नेचुरल है। और ये मेरा शॉट है, ये प्रोसेस हो रहा है, थोड़ा सा इंतज़ार करते हैं। आजकल काफ़ी एडवांस्ड कैमराज मार्केट में आ चुके हैं और आपका जो स्मार्टफोन है ये भी काफ़ी बढ़िया शॉट्स शूट करता है। तो हो सकता है कि आप में से काफ़ी लोगों को ये जो कैमरा है शायद पसंद ना आए, लेकिन अगर आप इस प्रकार के कैमरा खरीदना चाहते हैं, खास करके इंस्टेंटली जो फ़ोटोज़ है उसे प्रिंट करना चाहते हैं, तो उसके लिए ये बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। ये कुछ शॉट्स है जो कि मैंने इसके साथ में शूट किया हुआ है, सॉरी प्रिंट किया हुआ है। और अगर आप ये प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं, ये जो कैमरा है खास करके ये मॉडल, इसका जो प्राइसिंग है ये है तकरीबन नाइन थाउज़ेंड टू हंड्रेड रुपीज़ के आसपास और इससे जो सस्ते मॉडल्स अवेलेबल हैं उनका प्राइसिंग तकरीबन चार हज़ार पाँच सौ रुपये के आसपास है। लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। प्लस अगर आप इंस्टैक मिनी के जो कैसेट्स है ये ख़रीदना चाहते हैं तो जो टेन का पैक है ये वाला, एक कैसेट में टेन शॉट्स आप शूट कर पाएंगे। इसका जो प्राइसिंग है ये है तकरीबन पाँच सौ रुपये के आसपास। तो ये जो कैमराज है ये इतने सस्ते नहीं है, लेकिन काफ़ी इंटरेस्टिंग है, देखते रहिए।